हेलो एव्रिवन कैसे हो आप सब आज हम स्टार्ट करते हैं कि क्लास नंबर सेवंथ और चेप्टर नंबर फॉर और हर एक कॉंसेप्ट में मैंने कोशिश किये कि एक क्लास में एक कॉंसेप्ट खतम हुझे आने वाला मलब कंपनी लोग वाले के लिए मैंने कोशिश की थी कि कि दो तिन क्लास लगा दूं ताक एक 20 बन जाए चेप्टर का उसके पाद मैंने कोशिश की है कि हर एक कॉंसेप्ट में एक क्लास लेना राट क्लास होप्सों सब पढ़के बैठे होंगे कि हाउट टू एस सेक्यूर्टी इस कॉंट्रेक्ट प्रकॉलेशन एक्ट के अंदर हमारा किस तरीके से पैनिल्टी का चलने वाल है तुसी के खिलन में आगे बढ़ते हों तो चुक्षि के सिक्वेंस में लेकिए हम आज बात करते हैं एक वाइरी वरी इंपॉर्टन वरी इंपॉर्टन इन्पॉंसेप्ट कॉंसेप्ट कॉंसेप नबर 4 कई वच्चे की बू तुने लोग वाला तो था ही था, ठीक है मैं मानता हूँ, सहभी वाला भी था, वैसे तो डिस्प्यूट की बुक अपने आपने ही seven chapters है और अपना पे हर एक concept अपना भी important है, इस वाले concept को ना दिल से वाज बोल रहे हैं, दिल से बोल रहे हैं कि वाले concept ना बड़ा important है, और self-study वाले बच्चे हैं, आप लोग भी ने इसको नाम सुनके और इसको छोड़ दोगे, नाम से ना पढ़के ऐसा लगेगा बड़ा tough है, actually में थोड़ा है, मतलब मैं यह नहीं बोलूँ कि बिल्कुल easy है, थोड़ा समझने वाला है, इसके background में जाने वाला है, cram करने का ठीक है, मतलब मेरे पास cramming का कोई भी जंगय नहीं है, मैं अलग purely अगर मैं आपको बोलू, कि conceptually चलना है, तो मेरे साथ चलना पड़ेगा, conceptually बात करूँ तो उसके background history में आज मैं आपको ले के चलने वाला हूँ, time जादा ना लगे वही है, हमारा 50 minutes, 45 minutes, 50 minutes class का timing से रहे, उसी चीज़ को mind में रखते हुए, मैंने आपसे class लेने से पहले एक थोड़ी सी मेहनत की है, देखो, act का नाम पड़े क्या पता लग रहा है, उसके background में जब लेगे जाओंगा, पहले आपको नाम से ही पता लगे कि act का नाम क्या है, जैसे कि मेरी always, मेरी habit है, कि सबसे पहले act का नाम पड़ना, उसके बारे में फिर उसकी बाल की खाल उतारना, उसकी तोड मरोड करना, उसको निकालना कि yes, ये act आया क्यों, इस act के आने के पिछे purpose क्या था, and then आगे बढ़ना, फिर जब एक बार ये समझ में आ जाएगा ना कि इस act का preamble क्या था, that means objective क्या था, इस act के आने के पिछे purpose क्या था, क्यों ये act आया, तो ना फिर पूरन एक तारे जुडनी start हो जाते है, कि yes, ये इसका object है, इस ये यहाँ यह applicable होगा, ये इतने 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 इसके अंदर sections है, या ये हमारे syllabus का part बनेगा, तो इस तरीके से अगर इस act की में बात को हो, तो बड़ा प्यारा act है, बतलब आप लोगों के लिए purely new act act, अभी एक बार नाम सुना होगा, इसको आपने नाम सुना होगा इसका, जब हम remuneration देते हैं, schedule 5, basically companies act के अंदर आपने ये नाम पहले सुना होगा, list of acts, जहां हम क्याने होने चाहिए, हम prohibited, उन act के अंदर हम कोई भी penalties या, उन act के अंदर हम convicted proof नहीं होने चाहिए, जब आप schedule 5 पढ़ोगे जागे, तो अपने ये नाम ही याद हो जाए, नाम ही याद हो जाए, तो इसको इन शोट लिखते थे कोफे पोसा, सी का पतलब, conservation, conservation of foreign exchange and prevention of smuggling activities, तो नाम से ही पतला लगा रहे, conserve करना, रोकना, कम करना, foreign exchange, foreign exchange को रोकना? नहीं, जहां से, and prevent करना, to stop, रोकना, smuggle करने से, भारवाले foreign exchange है, उसको smuggling करने से रोकना, तो सर फैमा भी तो है, मालब, ओल्दो फैमा है, बट फैमा उसके limits बताता है, बट ये वाला act, मैं आपको बताऊँगा, detention को बताता है, एक word आएका detention, अगर जो आपको इस word का मतलब समझ में आगया, आपको इस act समझ में आ गया, तो ये वाला पूरा का पूर एक्ट किसको करता है, detention, तो अगर कोई भी smuggling activities कर रहा है, foreign exchange के पैसे को इधर से उधर कर रहा है, कोई भी ऐस activity कर रहा है, इंडिया के भार से, अब what is the meaning of India, जो उसकी territorial boundaries है, क्या पानी वाली जो boundaries है, 24 multiple miles, तो वो लेंगे, या क्या लेंगे, उसके बारे में भी बात आज हम करने वाले हैं, इसके इंदर इसकी definition के इंदर बताया है, जड़ा details में हमारा है, नहीं सिलिवस में, तो इसलिए, जड़ा समान भार बेजना, अब असर कैसे बेज सकते हैं, समुदरी उसके थूद, मिलब जो basically ये वाले act, कहां ज्यादा effect में है, और ऐसा जैसे area में, समुदरी area के पास, मिलब जहां की boundary समुदर से लगते है, नीचे वाले तल जितने भी है, तो वहां ये act ज्यादा effect में आता है, वो लोग क्या करते हैं, तसक्रे करते हैं, मतलब छुपा के नाओं के अंदर जो समय होते हैं, अपना, by way of water, वहां के थूआ जनली ये smuggle करते हैं, और कुछ मंगवाना जो, like जो इंडिया में बैन है, ऐसी चीज मंगवाना, ये इंडिया से भार बेजना जो बैन है, तो ऐ कैसे काम करना, तो ऐसी चीज़ों को करने को रोकने के लिए ये Act picture में आया, और बूलते हैं कि Sir, हमेंने detention कर देंगे, what is the intention? सबने को रोक देंगे हम्न के इस मूंट को उठाके डिटेन करने का मतला होका तो उसक चोप और उसको कही ना कज उठाके जेल में डाल देना है इंप्रीजेनमेंट कर देना तो सर्व डिटेन कर देंगे अब एना मैं आपको आज इस बहुत बढ़या प्रोग्राम में आई-जी-एल का पेपर में पढ़ा होगा पुदाने वाले सिलिबस वाले बच्चे और नियू सिलिबस वाले बच्चो ने आई-गेस Constitution हमारा ECL, ABCL में तो नहीं होगा जी-ए-जी-एल के बुक में Constitution है तो वहां सब ने पढ़ा होगा सब नलायक है किसे ने ध्यान भी नहीं दिवा होगा और मैं आपको एक बैक्राउन में लेकर चलता हूं यह वाला एक्ट कूरा का पूरे डिपेंड है हमारा आर्टिकल 22 सर आर्टिकल किसका अपरी जाट का नलायको Constitution of India तो Constitution of India खा आर्टिकल 22 क्या बोलता है प्रोटेक्शन करता है वो प्रोटेक्शन करता है किस चीशे प्रोटेक्शन करता है और प्रोटेक्शन ओफ अर्रेस्ट एंड डिटेक्शन डिटेंशन किस चीज़ को रिटेंट करना आज हो फिर दिहां से मैंने आप लोगों के लिए पहले से नोट्स बना के रखे हैं ताकि देर ना हो जिन बच्चों को नोट करना है नोट कर लो ओल्द एक्जैम के लिए इंपोटेंट नहीं है बड़ जहां बीच बीच में बार बार आर्टिकल 22 आएगा ना फिर आपको प्रोटेक्शन फ्रों अरेस्ट एंड डिटेंशन अब सर्फ अरेस्ट का मतलब क्या होगा सब बच्चे को पता होगा रिस्ट्रेइन कर देना अरेस्ट का मतलब क्या होगा सर रिस्ट्रेइन कर देना किस चीज को रिस्ट्रेइन कर देना उसकी फिजिकल लिबर्टी को उसकी मुवमेंट को जो हमारी लिबर्टी दी गई है राइट तो उस लिबर्टी के राइट को लोफुली आके रिस्ट्रेइन करना उसको इंप्रेजिनमेंट में जाल देना अ अच्छा यह क्या मैं बोल सकता हूं, fundamental rights है, yes, सब बच्चों को पता है, fundamental rights है, article 14 to article 34 के भी बगएर, तो fundamental rights है, ठीक है, अब दूसरे कहा, detention, अब detention का मतलब सब को पता है, उसको, उसकी physical movement को रोग देना, उसको उठाके, arrest कर लेना, plus उसको उठाके, jail में डाल देना, arrest करना, उसको उठाके, उसकी physical movement को रोखना, retain कर देना, अब सब मैंने यह दो arrow लगाए हैं, पहले बात तो seven closes, इस article के अंदर साथ close हैं, इस तरीके से समझना है, मैंने बढ़िया से chart बनाया है, punitive, अब बात आ रही है, कि arrest करना, क्या करना arrest, punitive और preventive, अब एक चीज बस समझ लेना, यह article किसके ओपर लगता है, only criminal, तो कौन से activities को ओपर लगता है, criminal, अगर civil activities की बात करें, तो article 20, article 21 लग जाएगा, तो उसके बारे मैं आज बात नहीं हो रही, purely article 22 is a criminal activities को ओपर लगता है, criminal article है यह, और क्या बोलता है, punitive और preventive, सब मुझे समझ में नहीं है, आप क्या कहने चाह रही हो, punitive का मतलब नाम से पतला लगता है, punishment, that means, punitive अगर मैं और preventive के बारे मैं बात करूँ, अगर मैं एक मिनिट के लिए भूल जाओं कि यह arrow कुछ भी है, तो अगर आपने कोई भी गलत काम कर दिया, already done, फिर आपको arrest किया जाए, that is called the punitive arrest, अगर apprehend है, मेरे दिमाग में डर है, तो मैं क्या, इसके साथ में लेख सकता हूँ, offense या crime, already done, preventive क्या होगा, apprehension, अभी आपके महेंड में डर है, कि वो कर देगा, अगर ऐसा हुआ, हिस्टरी चीट रहे है, वह जिसने मडर कर दिया, उसको चोरी करने में क्या दिख दो रहे है, तो कर सकता है, उसमें अगर biscuit के अंदर, हेरा फेरी की थी, गोल्ड के biscuit के अंदर, तो कोई और भी काम कर सकता है, तर्सक्रिक और भी कर सकता है, इदर से होगा, तो apprehension है, mind में भी डर है उसका, उसको बोलते है, preventive, मतलब रोकना, prevent करना, prevention make better than cure, कोई भी काम होने के बाद उसको सुधार करने से बेटर है, पहले, जैसे कोरोना के लिए बोल रहे है, सब बिमार हो गए, उसको ठीक करना, अपने आपने बोलते हैं, punitive, मलब एक तरह से उसको प्रिवेर करना, तो अगर होने से ही रोकना, preventive measure लेना, तो preventive, मतलब उसका डर है अभी, और उसको ही रोक लेना, that is called the preventive, punitive का मलब काम हो चुका है, उसको रोकना, that is called the preventive, अच्छा, ये सिर्फ, only, attention कर देना, ordinary low में, मैंने इसको एक difference और लिखा था, अच्छा, ये ना, आपको ordinary lows, मतलब generally, आपको हर लोके अंदर, generally, ये देखने को मिलेगा, सही बात है, गलत बात है, company's act उठालो, income tax act उठालो, अगर आपने कोई big filings में problem करती, तो गलती की, तो आपको उठाके लेकर जाएंगे, ordinary lows के अंदर आपको ये देखने को मिलेगा, बट क्या हम बोल सकता हूँ, it is the special low, ये special lows बनते हैं, special preventive low बोल सकते हैं, तो इसके लिए special preventive lows बनते हैं, और बहुत सारी preventive lows होते हैं, जिसमें से एक example, आज आपका, आज आपने क्या पढ़ा है, वो specially preventive low ही बनेगा, ये नहीं किसी भी एक्ट के अंदर एक चोटा सा close उठाके डालते हैं, प्रिवेंटिव क्लोज हो गया, नहीं, नहीं, ऐसा नहीं, ये effective preventive detention आपका, preventive arrest आपका effective ही कब से आएगा, for the time being, अब भूल जवाब, arrest, arrest करके ही detain करते हैं, मतलब गये custody में लिया, and then उसको jail में डाला, तो ये बोल रहे हैं, अब for example, कोफे, पोस्टा, तो अलग से पूरे-पूरे active बनेगे जो preventive detention act होंगे, preventive detention laws होंगे, तो उनके बारे में बात की जा रही है, वो special laws होगा, वो ordinary law नहीं होगा, वो general laws नहीं है, जो companies act है, उसको भी deal करता है, specifically preventive detention को रोकने के लिए, उसकी movement को preventive, काम करनी से पहले उसको जेल में डालने के लिए, अभी काम गलत काम किया नहीं, उसके पहले जेल में डालने के लिए, देखने को मिल जाएंगे, तो कि इंडिया के लोग होगा, mind थोड़ा सा तरप्त होता है, तो यहां देखने को मिल जाएंगे, अगर हम article के constitution की बात करें, 22 की, इसको हमने 7 close में डिवाइड किया, close number 1 and 2, deal करते है, punitive detention, किसको deal करते है, punitive detention, यह punitive arrest, arrest and detention, यहीं की बात माल लो and close number 3, किसको deal करते है, exceptions, बलब कहां कहां हमारा यह नहीं लगेगा, उसकी बात करेंगे, उसको हमारे service का part है नहीं, तो मैं जाएड़ा detail में नहीं जाओंगा, and then 4 to 7, 4, 5, 6, 7, किसको लगेंगे, preventive detention, डनितन समझ में आ रहे है, अब न मेरे माइड में चीज आ रही है, separate laws बनाना पड़ेंगे, specific law बनेगा, अब यह power आई कहां से, कहां यह बात लेकी गई है, constitution नहीं दो बोल दिया, preventive detention को बचाता है, कौन article 22, इनके लिए separate law बनाने पड़ेंगे, अब वो separate law बनाने की power कहां बताई गई है, separate law बताने की power, सर्थ central के पास भी है, और state के पास भी है, सर, central के पास भी है, और state के पास भी है, center के पास कहां है, सब ने पढ़ा होगा, constitution के अंदर, 7th schedule के अंदर, list 1, that is, list 1, हमने पढ़ा ना, text में भी इतनी सारी entries होती है, 97 entries, तो list 1, के अंदर power है, और किन-किन mattress पर बना सकते है, preventive laws, defense के mattress पर, foreign affairs के mattress पर, security of India, India की security को देखते हो बना सकते है, जैसे, focus season है, सरदियों का time है, fog होती है, सब को पता है, समुदर के आस-पास वाले area वाले में जो मचवारे होंगे ना, सबसे ज़्यादा smuggling उ के अंगर, 14th November वाले दिन, जब से धूंद, fog होनी, start होती है, उस दिन उनको उठाते है, जो history cheater है, उनको उठाते है, कब इस smuggling ना करें, और 14th of fab, यानि 3 महीने रखेगे, और Children's Day वाले दिन उठाएंगे, और Valentine's Day वाले दिन छोड़ देंगे, करो है, और बच्चों की त्य preventive detention करते हैं, पहले से ही कोई smuggle ना कर लें, दूंद में, fog में दिखेगा नहीं, तो उठालो, तो इंडिया की security के लिए, foreign affairs के लिए, defense के लिए बना सकते हैं, और इसको concurrent list में बोल सकते हैं, 7 schedule और list 3, तो concurrent list, maintenance of public order, security of state, maintenance of essential services, इनिन मेंटर के ओपर ये बन सकता है, तो क्या एक बात बोल्डू मैं, अल्थो एक्जाम का पार नहीं है, बट फूर शेक अफ नूलिच, types of detention, sir, preventive or primitive preventive retention example कोफे, post act smuggling समय मैं, फर्दर इसको कौन, इनको कौन डील करता है, आर्टिकल 22, सब आर्टिकल 4, 2, 7, इसको आर्टिकल 22, 1 and 2, टाल, और 3 बोलता है कि कहां 1 और 2 नहीं लगेंगे, कहां नहीं लगेंगे, जहां preventive retention होगा, तो अब हम आगे बढ़ते हैं, लेकिन ये एक बात ध्यान रखना, या ध्यान से सुनना, ये कोई जरूरी नहीं है, अच्छा, preventive retention के लिए भी लोज बनाए गए हैं, उस पर्टिकल लो में बताया गया है, कि इस वाले activities के लिए जो ये preventive retention करेंगे, तो maximum कितना कर सकते हैं, कभी भी, कभी भी Central Government ये State Government उस से उपर नहीं जा सकती, जा सकती है, एक चीज बोले गए, ये Constitution of India के Article 22 में, Preventive retention, maximum कितने दिन को हो सकता है, सर, अब ये नहीं बताऊंगा, पहले, primitive, then preventive, तो आपके लिए बनाया है, चार, ये मतमाना मुझे नहीं आता, थ्री मुंत होता है, थ्री मुंत को बढ़ाके हम, Advisory Board अगर चाहे तो थ्री मुंत को बढ़ाके, उतना कर सकता है, जितना हो चाह पगड़ हो सकता है, अब primitive के लिए, article 22, सब article 1 क्या बोलता है, right to be informed of grounds of arrest, सही बात है, मैं आपको पगड़ के ले जाऊंग, आपने को गलती कर दे और मैं आपको पगड़ के ले जाऊंग, आपको यहीं ना पता हो कि किस crime के, किस गलती के बिना बना पर आप मैंने आपको प पतानी होगी, right to consult a legal practitioner, सही बात है, ध्यान से पढ़ना है, इस वाले point को, अब अगर आप मुझे उठा के ले गए हो, मेरी कोई गलती बता के, पुलिस वाले हो, आप मुझे उठा के ले गए हो, मेरा अधिकार है, कानून ने मुझे अधिकार दिया है, कि मैं अपने legal consultant से, अपने practitioner को गुला के, उससे consult कर सकता हूँ, आप मुझे मिलने से नहीं रोग सकते हो, शही बात है, एक चीछ और इसमें provision आपको देखने को मिलेगा, जब आप कभी constitution of India कभी पढ़ हो गया, LLB में जाके, तो मिल सकता है, क्या बोलते हैं, सर्फ free services, अगर आप इस लायक नह सकती है, आपके लिए भी, ठीक है, आटिकल 22 सब आटिकल 2 क्या बोलता है, सब आटिकल 2 नहीं बोलेगी, close to, right to be produced before a magistrate, अब आपको उठा तो लिया, आपको अरेश्ट तो कर लिया, लेकिन आपको हम maximum maximum 24 गंटे तक within 24 आर्ज आपको magistrate के सामने पेश करना होगा, और no retention हम करना पड़ेगा, अच्छा, 24 गंटे के अंदर उनको घर से उठाके और जेल तक लेके जाने का, पुली स्टेशन तक लेके जाने का, और वहां से magistrate तक लेके जाने के time period को exclude करते हैं, excluding the times of traveling, डना, चलो जी, third वाल आर्टिकल मैं आपको नहीं पढ़ा रहा हूँ, preventive detention, यहा आप लोगों की 19 मिनट ले ली हैं, almost, तो आज लंभी class जाने वाली है, तो अच्छे तरीका है, आप कोंच आप समझ गया है, तो प्रिवेंटिव डिटेंशन, में ली, प्रिवेंटिव डिटेंशन सब्सेक्शन, आर्टिकल 22, close 4, क्या बोलता है, ज्यान से, no detention more than 3 month, यही कर सकते हो, कर सकते हो, unless, advisory board agrees, अब आप बोलोगो, sir, advisory board क्या है, हर लोज के अंदर नहीं अलग से advisory board बनते हैं, बट इसके भी न, article 22, सब article close 4, यह जब आप पढ़ोगे, उसमें बोला गया, advisory board की, कौन advisory board का member बन सकता है, तो advisory board का, जो member कौन बन सकता है, व्याने आपके notes में डाल दिया, although आपके notes में था नहीं, बट मैंने समझाने के लिए डाल दिया, advisory board का member कौन हो सकता है, या तो वो है, या वो qualified है, या वो चलता रहा, has been, are, has been, और qualified to be a judge of high court, तो इसका member कौन बन सकता है, judge of high court, तो high court का judge, advisory board का member बन सकता है, एक chairman होगा, और members होगे, तो उनके व बन सकते, advisory board को बना सकता है, कोफर पोस act के में मैं बचा रहा हूँ, तो unless, अगर advisory board recommend करती है, कि yes sir, तीन महीने से ज्यादा period होना चाहिए, तो उस period को बढ़ा सकते हैं, लेकिन, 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 ध्यान रखना, maximum उतना ही time का सकते, advisory board के पास भी power नहीं है, जो relevant, मै maximum 10, section 10 ही बोलता है, जैसे for example, कोफर पोस act के अंदर, section 10 बोलता है, क्या आप इतने दिन के लिए जा सकते हैं, section 10 क्या बोलता है हमारा, मैं एक बड़ को रोस verify कर लो कि लिए, कुछ अलग-लग category जो section 9 अगर apply नहीं हो रहा तो एक साल तक के लिए, section 9 अगर apply हो रहा तो 2 साल के तो 1 और 2 यर, मैं यहां लिखके छोड़ रहा हूँ, आप अपना बाद में समझ जाओगे, तो maximum आप 3, minimum आप 3 महीने, मलब चाहो तो 3 महीने से जागा नहीं, लेकिन advisory board चाहे तो उसको बढ़ा सकता है, लेकिन कितना up to, यह मैं लिखके छोड़ दू, up to, maximum time जो उसके particular law के अंदर बताया गया, जिसके अंदर हमने उसको preventive detention किया है, बट कुछ भी कर लो, कुछ भी कर लो, किस तरीके से inquiry करनी है, advisory board को, किस तरीके से उसको detain करना है, उसके बाद उसकी सजा पाया जाएगा, कि वो actually में गुनागार है के नहीं है, वो सारी parliament के हाथ में power है, Parliament of India enact करे करना हूं, शक्षिन 8 advisory board को deal करता है, और advisory board को बताया गया है, कि subject to the article 22, sub article 4, close A को ध्यान में रखते हुए, और 22, article 7 को ध्यान में रखते हुए, हमने advisory board को बनाना है, तो जब आपके काम आए गए, तभी मैंने आज आपको advance में बता दिया, सब अच्छो को ध्यान करो, minimum कि कि कितना ही दिन का कर सकते हैं, तीन महीने का, तीन महीने का, तीन महीनी ज्यादा करना है तो, किस से एक रोल लेनी पड़े के advisory board से, advisory board भी maximum कितना कर सकता है, जो उस particular लोग के अंदर maximum बताया गया होगा, यह पुरा का पुरा procedure को, इंक्वारी करने के procedure को, सर, article 22, sub article 5 के बोलता ह है, right to be informed, सही बात है, preventive detention में मुझे बताना तो चाहिए, कि मैं किस लोग के अंदर, किस गलती के बिना पे आप मुझे पकड़ के लेके जा रहे हो, तो मेरा right है, अधिकार है, वो मुझे पता होना चाहिए, तो वो अधिकार के बारे में बात की जा रही है, इस वाले article के अ आपने यह सुना, right of legal practitioner, क्या मैं अपने legal practitioner के through be represent कर सकता हूँ, नहीं, आप जब कोफर पोस एक पड़ो दो, महां भी आप देख लोगे section 8 के अंदर, हम कभी भी legal practitioner के through advisory board वजरे के सामने नहीं कर सकते, और तो case चलेगा तो coat में कर सकते हैं, बट advisory board के सामने नहीं कर सकते, right to informed, right of representation, मेरी बात को रखने का मुझे अधिकार होना चाहिए, in person, generally in person मिलता है, लेकिन सारी बात हमें नहीं बताएंगे, right to informed की भी exception है, not to disclose, अगर वो public interest के अगेंश्ट है, तो ऐसी बात हम आपको नहीं बताएंगे, वैसे मुझे सारी बात information मिलनी चाहिए, बट ऐसी चीज of India का यह article करना ज़रूरी था, coffee post act को समझने से पहले, अब आपको ना कुछ चीजे दोती, चीजे point मेरे clear हो गई, जिसको पर मचे ज्यादा बार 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 फोकस नहीं करना पड़ेगा, coffee post act is a preventive detention act, is a act of preventive detention, जो क्या करता है, preserve करता है, augment, जोडता है सारी foreign exchange और smuggling activities को, और तो उनसे rated matters है, उनके लिए ये act बना है, उनको पकड़ना के लिए act बना है, कि वो एक गलत काम हो ही न, गलत काम होने के बाद punishment देने से बेटर है, पहले से ही रोग दो, तो उस चीज के लिए act बना है, कुछ definition of appropriate government, appropriate government का मतलब central government भी हो सकता है, उसको officers भी हो सकते हैं, अगर detention order, what is the name of detention order, तो जो order section 3 के नदर pass किया जाएगा, इसी की निच्छे section 3 है, तो जो भी order section 3 में pass किया जाएगा, मान लिया जाएगा, it is the detention order, smuggling activities में, अगर कोई आप involved हो, अगर आपने community help किया किसी की smuggling activities में, अगर आपने कोई भी transportation में help किया है, चुपाने में, चुपाने मे चुपाने के लिए, उसका help किया है, कहने का मतलब, तो उन सारे लोगों के against detention order, पास किया जा सकता है section 3 के नदर, अभी मैं पढ़ाऊंगा वो, foreigners का मतलब क्या है, foreigners का मतलब वो, foreigners Act 1946 में बताया हो, Indian custom voter का मतलब का मतलब का है, मतलब कहां तक India का बोला गया, उनकी आसपास वा grammatical variation, smuggling, smuggle, तो कुछ भी अगर आप change करना चाह रहे हो, तो मान लिया जाएगा, वही definition उसकी फोल करेगी, पतला कि आप कुछ भी addition, division, smuggle, smuggling, smuggle, smug, this type के wordings, अगर आप use कर रहे हो, तो मान लिया जाएगा, फिर भी smuggling जो आपका custom act में वही इसका होने बाला है, देखो, and all its grammatical variations and cognate expressions, तो जो भी से मिलते जूलते expressions हैं, मान लिया जाएगा, वो भी आपको, जैसे कि आपका smuggling ही definition के उन्दर फोल करेगा, अब आजाओ, आपका main change start हो चुकी है, important topic है, personally मुझे यही लगता है, कि यह वाले topic exam में आने लायक topic है, important है, आ सकता है exam में, और इसको पढ करना है सब बच्चों को ध्यान से, देखो जाए, जिसको empower किया गया है, इस person, इस purpose के लिए, किस purpose के लिए, for the purpose of this section, by that government, तो वो government इस होदा करेगी, empower किया गया है, कि sir आप detention order pass कर दो, उनको पगड के ले क्या हो, उठा के ले क्या हो, या फिर state government लेगे, state government भी joint secretary नहीं, normal secretary से काम चल जाएगा, तो या फिर state government को कोई भी officer, ज खले ही वो foreigner हो, इस चीज से क्या बात समझ में आ रही है, बले ही इंडिया का person है, या इंडिया से भार वाला है, लेकर अगर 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 आपने वो गलत काम कर दियाना है, इंडिया से related अगर आपका है, smuggling activities की है, conservation आपने foreign exchange का किया है, तो मान लिया जाएगा, आपको उप जाओगे, that with a view to preventing him from acting in any manner, judicial with the conservation and augmentation, तो इसी सुबर रहे है, कोई भी ऐसे काम करना, जिस से हमें रोकना, किस तरीके से रोकना, कि अगर हम कोई भी हाम पचा रहे हैं, कोई भी conserve करके, जोड के foreign exchange को, और या फिर with a view to him, किस चीज से, जहां से इनको रेटेर कर लेना, important है, smuggling of goods को, abetting, बठावाय देना, रोकना, abetting, the smuggling of goods, engaging in, उसको transportation, अपने वहिकल का यूज करवारे है, चुपाने में, concealing, और keeping smuggled goods, अपने साथ carry करना, smuggling goods, smuggled goods को, dealing in smuggled goods, अब उसमें किसी भी तरीके से deal कर रहा हूँ, लेकिन other than, other than third point, other than engaging in transporting, concealing, तो किसी भी और तरीके स में deal कर रहा हूँ, उसको मैं नाको में छुपा रहा हूँ, ना मैं उसको इधर से उधर लेके जा रहा हूँ, मैं लग उस तरीके से में deal नहीं कर रहा हूँ, otherwise मैं उसको deal कर रहा हूँ, किसी भी तरीके से, देना, तो उनके पर यहां बात कर रहे है, harboring, अब अब अच्छ देना जो engaged smuggling of goods में या फिर abetting मतलब उसको जो बढ़ावा दे रहे हैं उन लोगों को बढ़ावा देना और उन लोगों को छिपाना लेकिन उन लोगों को एक तरह से आसियाना देना उनको अपनी कोई भी एक तरह से अपने आप में शैल्टर देना है शैल्टर वर्ड प्रोप्र रहेगा तो उनको ओडर देके डिटेन कर सकता है तो बोल सकता है शैल्टर उस परसंट को डिटेन किया ठीक है न तो उनको दस दिन के अंदर अंदर दस दिन के अंदर अंदर ये ओडर स्टेट गूर्मेंट ने पास किया तो एक रिपोर्ट बना के इसी परिपोर्ट में उनको डिके अगरी में सने पास के अंदर एक रिपोर्टोंट बना देनी होगी सर वमने किन वर्वर्मेंट पे उसको डिटेन किया है कि कर दो कि वेढूर झाल झाल समझ गए अब कितने मुश्किल से चार्ट बनते हैं तो इसको लगता है वो सैटिस्वाइब हो जाता है अगर उनको लगता है कि येस सेर इनको रिटेन करना जुरूरी है तो ओडर टैक्टिक रिटेन वह मैंने आपको बोला था अगर स्टेट गोर्मेंट अगर उपर भी बोला था नहीं आपको अब हम बोल रहे हैं for the purpose of article 22 सब article 5 इसका मुझे समझ में आया अभी तो बताया था देखो फटावर नोर्स कोल के वहीं पर जाओ राइट तो इनफॉर्म्ड और राइट तो लीगल राइट टू रिप्रेजेंटेशन तो येस सर तो इनफॉर्म्ड कैसे होगा अगर आपने वह नहीं पड़ा होतो तो इस समझ में नहीं आता आप खुल खुल गूगल करते हैं तो वह परसंट हो आपने के है एक श्टिडी में डाला है इन परसुल्स भी टेंशन ओडर तो जो टेंशन ओडर पर चीजी ने या एज जी ने पास किया है ओफ दा ग्राउंद तो क्या चीज़ कम्निकेट करना communication, अब देखो मैंने जो dark किया ना सिर्फ ये भी पढ़ जाओ तो काम चल जाएगा, of the grounds on which the order has been made, shall be made as soon as maybe, after the detention, तो उसको communicate करेंगे, कब communicate करेंगे sir, as soon as maybe, मतलब to the extent, मतलब जल्दी से जल्दी हो सकता है, उसको का करेंगे, तो जल्दी से जल्दी after the detention करेंगे, लेकिन कभी भी, जल्दी से जल्दी करना, लेकिन पास दिन से लेट नहीं करना, but ordinary, मतलब generally, पास दिन से ज्यादा नहीं करना, पास दिन के अनदर कर देना है, but in exceptional circumstances, और रिजन भी आपको बताना है return में, कि क्या ऐसे exceptional circumstances हुए है, जो हमने, जो person को उठाया है, preventive detention की है, उसको बताने में, हमें 5 दिन से भी ज़्यादा time लग रहा है, तो 15 दिन तक का time maximum है, और 15 दिन कहां से जिन से हमने उनको detain किया है, उस दिन से 15 दिन के अनदर बता देना है, तो अब बच्चों को समझ में आया, पहली चीज क्या, cgb order पास कर सकता है, तो section 3 क्या बोलता है, detention order, अब power किसके पास है, about to make detention order, central government के पास, yes के, officers, officers का rank क्या होगा, joint secretary, या फिर किसके पास है, और state government, या इसके, any, any officer, अब any officer कर रहें, secretary ही जितना, अब लेकिन अगर state government कर रही है, तो इनको central government को क्या करना होगा, report देना होगी, कितने दिन में report देना होगी, 10 days के अंदर, within 10 days of detention, अब इन्होंने किया है, इन्होंने किया, whatever the case में भी, अब इनको लगता है, ये satisfy हो जाएं, किन चीज़ों को satisfy हो जाएं, या दा conservation and augmentation of foreign exchange, and smuggling activities, और जो भी वो smuggling activities हमने पड़ी है, तो order pass कर सकते हैं, क्या order, preventive detention का order, direct कर सकते हैं, लेकिन जब ये order pass का दर ये state government ने किया, तो अबले 10 दिन के अंदर, center government को चला जाएगा, और जिस दिन से preventive detention order pass किया, minimum, मतलब maximum, five days, क्या हो जाना चाहिए, हमें communicate, लिख लो इसको, साफ-साफ लेना, मेरा ये properly work नहीं करता, हमें communicate कर देना किसको, जिस person को हमने preventive detention किया है, लेकिन exceptional cases में कितना हो जाएगा है बढ़के, पताने क्यों नहीं बढ़ कर रहा प्रोग पर ले, 15 days, ये ऐसे फ्राइब रहा है, कितना हो जाएगा है, 15 days, डन ना, तो minimum, पांस दिन से जादा नहीं होना चाहिए, ordinary case में, exceptional case में, और ये क्यों करना पड़े का article 22 close 5 को ध्यान में लगते होते हैं, hope सो सबको समझने होगा, most important portion हमारा, section हमारा हो चुका है, आगे बढ़ो, execution and detention order, detention order जो section 3 में आया, अब उसको execute कैसे करें हैं, ध्यान से मैं, honestly मैं बोला हूँ, face to face बैठे होते हैं, मैं एक एक बच्चे से न मैं ये पूछता कि, मैंने आज करवाया है कि, मैंने बहुत जान लगाई है, literally 7-8 रूटे की मेरा थे मेरी आज इस वाले एक्ट पे, मैं honestly बोल रहा हूँ, इस concept को मैंने detain करने के लिए, सुबह से बैठा हूँ, कि कब मैं इसको रिकॉर्ड करूँ, कब मेरी शांती हो, आज पाश शोर शराबार ना हो, मैं इसको रिकॉर्ड करूँ, honestly मैं बोल रहा हूँ, please, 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 ये वाले एक्ट कर ले न, मेरा दिल बोल रहा है, minimum 5 मांस को कोशिन आ जाएगा इस वाले एक्ट से, तो कोई भी arrest warrant issue कर दिया, तो जैसे उसको execute किया जाता है, magistrate की help लेके, या किसी भी तरीके से, तो उसी तरीके से इसको भी arrest warrant की तरीके से ही execute किया जाएगा, आगे, power to regulate place and conditions of detention, मतलब, sir, कहां कहां, और किन-किन बिना पर, हम उनको detain करेंगे, क्या करोगे, आपको किस तरीके से रोपा गया है, और किन-किन conditions में हमने आपको detain किया है, section 5 बोलते हैं, section 5 A B आएगा भी, every person in respect of whom, a detention order has been made, तो जिसके लिए भी detention order पास किया गया है, shall be liable, वो person liable है, to be detained, हम उसको liable है, हम उसको drain क्याद करके रखेंगे, in such place, ऐसी जगहां में उसको क्याद करके रखना है, हो कोई जरूनिया जेल में, कहीं उसकी घर पे भार ताला लगा देना, seal करके चला जाना, सबके पास पावर थोरनों तो seal करने की, in such place, and under such condition, उन place पो और उन conditions में, including conditions as to, और conditions कैसे लगा सकते हैं, maintenance, आपको इस तरीके से maintain होना है, अगर interviews, जब आप से interview लेने के लिए हैं, आपको interview देना है, communications भी ददर, आपको बस यही बात दूसरों को बतानी है, इस तरीके से बाते करनी है, discipline ऐसे आपको रहना है, punishment ऐसे आपको punishment देना, for breach of discipline, तो यह सारी conditions लगा सकता है, जो भी order पास करेगा, उसके पास power है, for breach of discipline, अगर आपने ऐसा किए, the appropriate government may by general or special orders specify, appropriate government यह सारी चीज़े, सारी conditions by way of general or special orders बता सकते हैं, और क्या बहुत सकते हैं, to be removed from one place, और पूरी पूरी पावर है, जिस परचन ने आपको preventive retention किया, the center government या state government ने, उसके बस पूरी पूरी पावर है, आपको एक जहेंगे जहां आपको पहले रखा गया था, महां से हटा के, one place of two, another place of retention आपको कर सकती है, ये पूरी पूरी पावर है, लेकिन ध्यान अखना, within the same state भी कर सकती है, और एक state से दूसरी state में भी कर सकती है, बट बट बट, नीचे ने एक provision आएगा, वो provision क्या बोलता है, अगर हम एक state से दूसरी state में अगर करते हैं न, तो एक चीज का ध्यान अखना है, तो दूसरी state वालों से पहले अप्रोव लेनी है, देखो ये चीज बोली गई है, within the same state भी हो सकता है, देखो ये मैं highlight करता हूँ, वो एक जहे से दूसरी जहेंगे एक same state भी हो सकता है, और in another state भी हो सकता है, but, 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 provided that no order shall be made by the state government under close B, कोई central government तो पास कर देगी, कोई बात नहीं, लेकिन अगर state government ने कोई order पास किया था, और वो एक दूसरी से दूसरी state में भेज रही है, close B में, for the removal of the person from one state to another state, except with the consent of the government of that other state, तो central government ने पास किया था, तो वो तो जिभी move भी कर सकते हो, कहीं दूसरी जहेंगे भेज सकते हैं, दूसरी state में भी कोई दिक्कत नहीं है, central government है, वहीं, नोदी जी है सकता में, पूरे इंडिया में उनकर आज है, लेकिन अगर कोई भी एक state government आले, हर्याना वाले, तो पंजाब में बेजने से पहले, पंजाब और मेंट से पूछना पड़ेगा, देना, आगे बढ़ो, अब section 5A, थोड़ा था ध्यान से, six section नहीं, कभी, जल्दी जल्दी में section 6 पड़ जाओ, section 6 नहीं है, 5A है, section 6 अपने आप में इंपोर्टेंट है, section 5 क्या है, ground of detention, बड़ा अच्छा section है, देखो, हो सकता है, एक से ज़्यादा grounds हो, more than one ground हो, तो उस case में, सब grounds को separately treat के जाएगा, और separate आपके उपर, preventive detention की जाएगी, हो सकता है, आपने smuggling के लिए पकड़े गए हो, उसके लिए अलग से, हो सकता है, आपने conservation में पकड़े गए हो, उसके लिए अलग से, तो अलग-अलग ground हो, तो अलग-अलग detention order आएगा, देखो, मेरे person has been detained in pursuance of an order of detention under subsection 1, of section 3, सही बात है, being made separately, जैसे कि सर्थ, दोनों आपने separately treat किये जाएंगे, on each of such grounds, हर एक ground पे, हम उसको separately treat करेंगे, and accordingly क्या होगा, such order shall not be deemed to be invalid, और वो ना कि सिर्फ, मेरे इस बना पे invalid माना जाएगा, इस बिना पे invalid माना जाएगा, shall not be deemed to be invalid, देखो, इसको मैं highlight कर देता हूँ, shall not be deemed to be invalid or inoperative, किस चीज़ पे invalid or inoperative, merely because one or more of the grounds is, अब हो सकता कोई एक ground, अगर एक सेदा ground में मैंने आपको retain किया, और separate separate मान के, आपकी सजा इतनी बढ़ा दी मैंने, इतनी महीने के लिए, तीन महीने के लिए, उसमें तीन मेने के इसमें छे महीने हो गए, अब हो सकता कोई एक ground बाद में न, inquiry के बाद ये निकल जाए, अब advisory board ने inquiry किया, और उसके time पे निकल जाए, कि नहीं सरी ये गलत था, तो ये कोई जरूरी नहीं है, कि मेरे एक ground अगर आपका कोई वेग निकल गया, invalid निकल गया, irrelevant निकल गया, तो उसके base पे, जो आपका proof भी हुआ है, उसके आपका पूरा का पूरा ordinary void हो जाएगा नहीं, वो particular आपका void होगा, माल लिया जाएगा, दोनों grounds आपके separate है, deep to be separate, दोनों के लिए separate हैं, तो आपका उस particular ground के लिए आपको सजा नहीं मिलेगी, उस वारे ground के लिए आपको सजा मिल जाएगी, पढ़ दे रहा न अब इसको, इसका एक subsection था, यह मैंने हटा दिया निचे वाला close, बी वाला close मैंने हटा दिया, कोई दिक्कत वाले बात है नहीं, उसको मत पढ़ना कोई दिक्कत नहीं है, आज़ो, इंपोर्टेंट है, इंपोर्टेंट मार्क कर लो, जैस section 3 इंपोर्टेंट था, detention order not to be invalid और inoperative, on certain grounds, अगर यह कुछ ground होगे, तो हम इसको invalid inoperative नहीं मानेगे, क्या ground? सर मैंने order pass किया था, लेकिन किस पे pass कर दिया, जिस person पे मैंने pass किया था, उसके jurisdiction भार है, भार वाला है, foreigner है, उपर तो पड़के हैं, या फिर वो मेरी jurisdiction में नहीं आता हो, place मेरी jurisdiction में नहीं आता, state government हो, और मुझे लगा कि गलत हो रहे है, मैंने pass कर दिया, कोई बात नहीं, उसको मेरी इस ground के हम invalid नहीं माने है, कि मेरी jurisdiction नहीं थी, तो no detention order shall be invalid और inoperative, merely by reason, सिर्फ इस reason की वाज़े से, that the person to be detained, जो person हमने cash में डाला है, detained किया है, there under is outside the limit of territorial jurisdiction, भाई मेरी limit से भार था, वो Delhi वाला था, मैं हरियाना बाला हूँ, यह क्या मतलब हुआ भई, of that of the government, Malabuz government का, और the officer making the order of the detention, तो generally क्या बात हो, तो state government की बात की जारी है, या foreigners की बात की जारी है, center government की case में, सही बात है जी, और, that the place of the detention of such person, is outside the sad limit, और हो सकता है, या फिर, या तो वो person हमारी जो अडिक्शन से भार का था, या फिर वो place, जहां वो पकड़ा गया है, वो हमारी समुदरी, जो सीमाई हैं, उससे भार हमने पकड़ा था, लेकिन लेके तो इंडिया से गया था, कोई भार से स्मगल करने के लिए आया है बंदा, ओल्दो हमारा एक्ट नहीं लेगा, बट पकड़ तो हम उसको भी सकते हैं, तो मेरली वो person outside the limit, टरिक्शन है, उस government का, या वो place हमारे से भार का है, सिर्फ इस ground पे हम पुरे के पुरे order को क्या नहीं करेंगे, invalidion, inoperative, नहीं करेंगे, मेरे coding, 100% number, 100 marks, इसके उपर percentage लगा लो, आस प्रेक्जाम में ऐसा से questions पूछकते हैं, की study मना के ऐसा question exam में आ सकता है, दना, important mark कर लो, आगे बढ़ो, F point, power in relation to absconding person, absconding का मलब सब बच्चों को बता होगा, बता दो, absconding का मलब होता है, जी भगोडा, जो भाग गया है, बढ़ो, power है, अगर कोई भी भगोडा है, तो उस case में, हम अलग से कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ कर सकते हैं, और उस case में क्या होगा, वो appropriate government, से सेंटर गोड़मेंट, कहीं डूप के मर जाओ, सेंटर गोड़मेंट नहीं, स्टेट गोड़मेंट भी सेंटर गोड़मेंट, अभी तो पढ़ा था, appropriate government का मलब जो भी order pass कर सकती है, section 3 का बोलता, दोनो order pass कर सकती है, definition में भी पढ़ा था, तो appropriate government को अगर लगता है, कि वो person जिसके लिए detention order दिया है, वो भगोड़ा है, वो भाग सकता है, या वो अपने आपको छिपा सकता है, और फिर हमें मिलेगा नहीं, उस case में, उसको उठाने जाने से पहले का अगर सकते हैं, metropolitan magistrate से, या magistrate of first class से, हम help ले सकते हैं, और then who picture में आएगा, magistrate first class और मान लिया जाएगा, जैसे कि section 82 to 85 of the CRPC apply हो गया, और उस person को और उसकी property को, हम इस तरीके से treat करेंगे, जैसे कि warrant issue करते हैं, arrest warrant issue होता है, section 82 to 85 of CRPC में, मान लिया जाएगा, हम क्या करेंगे, report भीजेंगे writing में, किसके पास report भीजेंगे, make a report in writing, magistrate, metropolitan magistrate, या magistrate of first class के पास, और मान लिया जाएगा, जहाँ वो और कहाँ जिज जिज यूरिक्षिन में, वो प्रानी रहता है, जिसको उन्हें उठाना है, और निरी रिसाइट्स, जो प्रोविजने section 82 to 85, उता CRPC, shall apply, in respect of the sad person, उस person के लिए, या उस property के लिए, जिसके लिए हमने detention order पास किया है, as if, जैसे की, the order directing, जो order पास किया गया था, यानि, detention order, that, ही भी, जैसे की, detained, वरा warrant, मान लिया जाएगा, वो order, ही पास किया था, तो लिख लो, detention order is going to, arrest, warrant मान लिया जाएगा, और section 82 to 85, of CRPC applicable हो जाएगा, arrest warrant, magistrate भेशता, पुरी-पुरी team को जाओ, और उठा के ले किया उसको, तो किसी भी तरीके से फिर उसको उठा सकते हैं, ठीक है, फिर और क्या हो सकता है, और दूसरा भी क्या हो सकता है, सर, ओ सकता है, वो government खुद से ही, appropriate government के आगर सकते है, official gazette के अंदर, notification पास कर सकती है, और बोल सकती है, direct the sad person, और उस person को बोल सकते हैं, आओ भाई, खुद आओ उठ के, appear before such officer, जिस officer ने पास किया है, या फिर बोल सकते हैं, उस officer के सामने आओ, तो appropriate government बोल सकते हैं, इस officer, such officer, at such place, and within such period, बोल सकते हैं कि, यहां आपको आके मिलना होगा, इस जगया, इस time और इस दिन आपको आके मिलना होगा, अपनी order के अंदर बता दिया जाएगा, तो दो तरीके हो सकते हैं, ज्यातर report दे दे, और report में क्या बोला, metropolitan, magistrate वेगरा, arrest warrant, file कर दे, या फिर, एक notification ने तो official gadget में दे दे, और उस person को बोल दे जाएगा, कि आपको खुझ से appear होना पड़ेगा, to appear, such officer इसके सामने, इस जंगा, इस दिन, इस टाइम आपको होना पड़ेगा, अगर वो person आने से fail हो जाता है, if sad person is fails, अगर वो person आने से मना कर देता है, default करता है, तो company, comply करने में directions को, he shall, unless, कोई reasonable cause नहीं है, मतलब, अगर reasonable cause है, तो बात एक अलग है, unless he proves that it was not possible, भई मेरे लिए possible नहीं था, वहाँ तक आना, अगर वो proof नहीं कर पाया, तो punishable within present for a term, which may extend to one year, or with fine, or with both, तो compoundable है, और और और, तो punishable है, आपको एक साल तक की सजा हो सकती है, fine भी हो सकता है, और दोनों चीजे भी हो सकती है, अगर भगोड़ा है, तो appropriate government के पायँ दो बाते हैं, या तो return में report कर देगा magistrate को, कौन magistrate, metropolitan magistrate या magistrate of first class, दोनों same level के होते हैं, और कौन सा, जिस जो diction में, वो हम preventive detention करना है, then magistrate क्या करेगा, मान लिया जाएगा, इस application को, इस report को मान लिया जाएगा, जैसे की, section 82-85 के तरह के तरह के तरह के तरह के ट्रीट करेंगे, और वो क्या बोलते हैं, अपना में, और या फिर दूसरा भी क्या है, हम official gadget के इंदर notification पास कर देंगे, और उस person में बोला जाएगा, तो उसको कम से कम एक साल, up to one year तक की jail हो सकती है, fine भी हो सकती है, और दोनों चीज़े भी हो सकती है, अब एक चीज़ ध्यान रखना, इसके ना bracket लगा लो, इस वाले point पे और लिख लो, communicable, ये अपने अपने communicable offense है, non-bailable offense है, सर अपना में serious माना जाएगा, जो close भी है, अगर आपने उसके order को, abjudicating officer के order की अभेल ना की, तो माल लिया जाएगा, it is amounts to communicable offense, करना, चलोगे, मैं कहारा हूँ 500% लिख लो, मेरको बहुत important लगा, 500% लिख लो जी, important, most important है, advisory board, section 8, आप लोगे, कुछ बिच्चों के notes में, section नहीं लिखा होगा, please, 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 kindly mention your section here, section 8, इधर mention कर लो, आप लो, section 8 क्या बोलते है, advisory board, most, most important, अभी, article 22, sub article 5 के अंदर पढ़ा था, कि within 3 month, within 3 month क्या होगा, मतलब maximum, 3 मेने के अंदर, अंदर detention होनी चाहिए, unless, अगर advisory board, उसको बढ़ा दे, और advisory board बढ़ा था, कितने दिन तक के लिए बढ़ा सकता है, advisory board कितने दिन के लिए बढ़ा सकता है, 2, 4 के अंदर पढ़ा था, maximum उतना जो, उस particular act के अंदर बताए गई हो, और उस particular act के अंदर मैंने पढ़ा था है, section 10 में पढ़ेंगे हम जाके, maximum एक साल या दो साल section 9 apply नहीं हो रहा है, तो एक साल section 9 apply हो रहा है, तो दो साल, देखो जी, आ जाओ, advisory board के ने पहले कहान ही तुल रही पाच्छो थोड़ी सी, advisory board को बनाते टाइम पे हमें किस चीज़ का, for the purpose of, अभी तुम ने बताया था, जब हम advisory board पढ़ेंगे, किन article का ध्यान रखना है, article 22, sub article 4, close A, और article 22, close 7 C, अगर इसनका ध्यान रखना है, और इनको ध्यान रखना है, मजलब इसके सामने लिख लो बच्चो, ये वाला थो मैंने नीचे डाल दिया, इसके सामने लिख लो ये क्या बोलता अबनाब में, मैंने आपके लिए पहले mention, no doubt का रखाय रुखो, ये ना, article 22, sub article 7, पारलेमेंट में बाइलो, पारलेमेंट बाइलो फ्रिस्क्राइब कर सकती है, क्या प्रिस्क्राइब पर सकती है, the process, the procedure to be followed by an advisory board, in an inquiry, तो inquiry जब ओ करेगा advisory board, कि इसको बढ़ाया जाना चाहिए, actually में, ये person है कि नहीं है, इसको detain करना चाहिए, कि नहीं करना चाहिए, तो inquiry बताया जाएगा, कि कौन decide करेगा, Parliament of India by flow बना के करेगा, या फिर किस class और class of the person, को तीन महीने या उसे पेड के लिए रखा जाना चाहिए, उन सारी चीजों के लिए time pad fix करना, किस class और class of the person को detain करना चाहिए, maximum paid कितना होना चाहिए, कि वो सारी चीज़े कोन decide करेगा, Parliament of India, यह मैंना आपको बताया था, power of Parliament had to decide inquiry, कितनी दिन के लिए है, इसको बढ़ाना है नहीं बढ़ाना है, वो सारे discipline कोन लेगा, सब article 7 के अंदर Parliament of India, लेगा, होप सोप सबको समझ में आ गया होगा, यह चीज, अब हम पढ़ते हैं, एक बड़ा छोटा से ना, समझते जाओ, क्या करना चाहिए, पहले पढ़ाना चाहिए, या पहले समझाना चाहिए, समझ लो बेले, या पढ़ लो बेले, उसके बास समझते चोड़ो, word to word analysis करते हैं, for the purpose of article 22, sub article 4A, यह पढ़ते हो, the center government, और each state government shell, cg, और हर एक state government shell, whenever necessary, जब भी ज़रूरी है, constitute कर सकते हैं, एक या एक से ज़्यादा advisory board, each of which, हर एक, किस से मिलके बनेगा, हर एक advisory board के अंदर, एक chair person होगा, और दो या दो से, और two other person होगे, two other persons कौन होगे, members होगे, वो कौन होगे, possessing the qualification, वो persons, और वो chair person जो होगा, chairman जो होगा, वो qualification को possess करेगा, जो qualification कहां बताए गई है, article 22, sub article 4A के अंदर बताए गई है, अब आपकी module के अंदर तो यह है नहीं, बड मैंने फिर भी उठाया, constitution of India से, और author's note करके इसको अपना डाल दिया, और वो क्या बोलता है, sir, कोई भी ऐसा law नहीं है, जो preventive detention को authorize करता है, the detention of a person longer than the period of three months, अभी तो पताया था, unless, कर सकता है, unless an advisory board, consisting of person who are, जो की, या तो है, advisory board और जो किसे मिलके बना होगा, unless, जब तक कोई भी ऐसाइड साइडवाईजरी बोर्ड, जो कम से कम who are, और who has been, have been, और are qualified, मलब appoint हो सकता भी हुआ नहीं है, to be appointed is judge of high court, तो अगर ऐसा person है, advisory board का chair person member, अगर ऐसा person है, तो वो, अगर उन्होंने report दी है, report before the expiration of the set period of three months, तो तीन महिने से पहले अगरों नहीं अपने report दे दी, और क्या report दे दी, that, there are, that there in its opinion, sufficient cause for such detention, sir हमारे opinion से, इस person को और ज़्यादा लंबे पेड़ के लिए, डिटेन करना चाहिए, लेकिनों maximum paid कितना, Parliament of India बताएगा, लो बना के, कोफे पोसा एक्ट बनाया, अभी तो हमारे इसके साथ में मिला के, 22-7 पढ़ेंगे, तो बोलता है, Parliament of India लो बनाएगा, maximum paid कितना, उस low के अंदर बताया जाएगा, जिस low की वज़े से इसको उठाया गया है, और उस low में हमने section 10 के अंदर पढ़ेंगा, हर एक का constitution ऐसा ही होना चाहिए, तो इहां, क्या बनाएगा सब्सक्राइब लिखा है, उसको एक बार side कर दो, जो हम section 9 पढ़ेंगे, तो उसके तरब भी धिहान देंगे, फिलाल कलिव घुल जाओ, the appropriate government, बलब state government या center government, shell, पांच हफते के अंदर अंदर, ये चीज़ आपको याद रखनी है, exam के लिए important है, सिर्फ पांच, हमने तो उपर बढ़ा, तीन महीने के अंदर अंदर, advisory board को भी अपना decision देना है, पड़ी report देनी है, अब पांच हफते का मतलब है, एक महीना, अप्रोक्सिमेटली एक महीना और साथ आठ देन, तो पांच हफते के अंदर अंदर, जब से detention किया है, हम reference देंगे, कि सर्फ हमने ऐसे person को detain किया है, किसको advisory board को, और क्या, जो close A वाली, देंगे कि सर्फ हमने ऐसे person को, जो बनाई गई थी close A में, कि सर्फ आप अपनी report, प्लीज, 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 आप अपनी report देदो, और किसके ऐसी कमेटी के अंदर report देदो, for the purpose of article 22 के अंदर जाके report देदो, अब आगे क्या होगा, advisory board, ध्यान से वाला point, advisory board ने, जो उसको reference मिली है, close B के अंदर, जो उनको reference मिली है, कि सर्फ आपको report देनी है अपनी, shall after considering, तो उस reference को ध्यान में रखते हुए, the reference, और जो भी material place, उसके सामने, और जो document या, जो भी चीज़े उसके सामने रखी गई है, कि सर्फ इसके time period को बढ़ाया जाना चाहिए, आप एक बार consider कर लो, and after calling for such further information, जो रखी गई थी वो भी, और जो उसको और मंगवानी थी वो भी, यहां मैंने थोड़ी से एक बढ़िया तरीके से ड्राफ्टिंग की है आपकी बुक में, अब नए वाले notes में तो आपको पढ़ने हो मज़ा आएगा, और for further information as it been deemed necessary, जो भी मुझे सही लगी, मैंने वो भी मंगवाली आप लोगो से, फिर, किस से, या तो appropriate government से मंगवाली, यानि state government, center government, जिसने reference दिये वेरोंगे, या कि किसी भी person से मंगवाली, through appropriate center government, तो center government से, या state government से मंगवानी थी, कोई भी person से मंगवाली, किसके, for the purpose, any person called, or any person called for the purpose, through the appropriate government language, तो भी बखवास है, पर रिटेन करनी पड़ी आगे आगे बड़ो, the person concerned, या फिर उसी जो परफ़र परसन, क्याज करके रखा है, उसी से कोई further information ले ली हमने, तो उन सारी materials को mind में रखते हुए, उन सारी informations को mind में रखते हुए, if in any particular case, अगर किसी भी case में, it, it का मलब advisory board, consider it is essential so to do, जरूरी है, मुझे खुद से advisory board को लगता है, कि जरूरी है sir, क्या जरूरी है, question चलाओ दिमाग, मुझे तो पता ही है, उसका in person, उसकी representation रखना है, और इपना person concerned, या नि जो person concerned का मतलब, जो jail में पढ़ाय जिसकी detention वे है, detentee की बात की जाई है, detentee, desires to be heard in person, या तो वो खुद चाता है, desires to be heard in person, या फिर उनको खुद लगता है, advisory board को कि sir, उसको सुना जाना चाहिए, तो after hearing him in person, तो उपर बोला गया है, material को ध्यान में रखते हैं, reference को ध्यान में रखते हैं, information को ध्यान में रखते हैं, और अगर उसको physical, in person अगर उसकी presentation रखी गई है, हमने बोला था न, article 22 के अंदर, सब article 5 के अंदर, write to be, write to be presentation, तो उसकी presentation अगर हमने सुन ली, तो prepare its report, अपनी report बनाएगा, और उस report के अंदर, separate paragraph, in a separate paragraph, there of its opinion as to whether or not the sufficient cause for detention, concerned, और separate paragraph के अंदर, अपनी report, उस report के अंदर separately एक paragraph बनाएगा, और उस paragraph, वो अपना आप में confidential नहीं होगा, वो तो publicly बता देंगे, sir, advisory board की report आईए, और वो बोलती है, कि yes, इसको क्या होना चाहिए, इनको अगर बढ़ा जाना चाहिए, इनका time पर detention का बढ़ा जाना चाहिए, तो वो report के अंदर, एक अलग सी close, separately close बनाएगा, कि yes, मेरे opinion यह है, इसको बढ़ाया जाना चाहिए, या नहीं बढ़ाया जाना चाहिए, तो वो इसकी report के अंदर बढ़ाया जाएगा, पूरा-पूरा अच्छे तरीके से, और वो अपनी report कब तक submit करना चाहिए, ध्यान से time पर याज़ रखना, यहां मैं इसलिप हो रहा हूँ, या तरहना जब section 9 का हम पढ़ायां, तो उसका impact कुछ हो रहाएगा, within 11 week, 11 हफते, तीन महीने में कितने हफते होंगे, 4, 3, 12, तो approximately 3 महीने से पहले ही आगई report, तो within 11 वीक, तो 3 महीने से पहले-पहले report आजाने चाहिए, यह भी आटिकल पढ़ा था 22, from the date of the detention, तो detention से, ना कि जब से उसको मिली application उस दिन से नहीं, तो क्या मैं बोल सकता हूँ, 11 हफते को 5 प्लस 6 से डिवाइड करेंगे, तो तक्रीमन 6 हफते का ही time मिलेगा, इनकी पास तो report बनाने का, और अगर उन्होंने 5 हफते की बज़ाए, अगर एक हफते मी बोल दिया था, तो इन्हों कितने हफते का time मिलेगा, 10 हफते का, अगर 2 हफते का बोला था, तो कितने हफते का time मिलेगा, बटो यह को शर्टे को समझ की ती कि हैं इन कि कोशिश की थी कि आप लोगों समझ में एक बाद रर्पीट करते हैं starting appropriate government यानि central government या state government को अगर लगता है कि हमें एक एक सेद advisory board बनाना चाहिए तो बना सकते हैं एक जिसका चीर परसन होगा और दो अलग परसन होगे और वो qualification जो article 22 सब article 4 close एक के अंदर constitution में बताए गई है और constitution बोलता है कोई भी लो 3 महीने से कोई भी appropriate government तीन महीने से ज़्यादा detention quarter pass नहीं कर सकती unless अगर advisory board जो की एक ऐसे परसन से मिलके बना है जो या तो है आर या फिर चलता आ रहा है या फिर qualified है to be a judge of the high court अगर वो recommend करता है कि तीन महीने से पहले अगर वो recommend करता है कि तीन महीने से ज़्यादा के लिए होना चाहिए तो हो सकता है और तीन महीने से ज़्यादा के लिए वो कितना होगा वो उसके लिए सब article 7 बीच में आ गया वो बोलता है Parliament of India decide करेगा वो ज़्यादा कितना होगा inquiry का procedure वही बताता है और वो ज़्यादा कितना होगा वो particular law के अंदर बताया जाएगा maximum कितना होना चाहिए उस level तक advisory board order दे सकता उसे आज़र नहीं दे सकता फिर बोला गया है अगर appropriate government को लगता है कि उस percent बढ़ाया जाना चाहिए तो 5 chapter के अंदर अंदर जब से retention order आया है reference दे देंगे advisory board को advisory board वो जो उपर close A के अंदर बताया गया है advisory board को reference दे दी जाएगी और advisory board सी में क्या बोलता है जब उसके पास reference आई उसको ध्यान में रखते हुए वोई material और रिये गए थे उसको ध्यान में रखते हुए वो further information उनको चाहिए थी वो information उन्होंने ले ली उन सारी informations को ध्यान में रखते हुए और वो information appropriate government से किसी person से या फिर उस person concern से ही ध्यान में रखते हुए या फिर अगर उनको खुद से लगता है कि उस person की presence होने चाहिए इन person आना चाहिए वो या फिर उन person ने concern person ने application लगाई प्लीज मेरी बात सुन लो इक मुझे बुला के उस बात को ध्यान में रखते हुए हम एक report बनाएंगे और उस report को 11 हफते के अंदर बता देंगे और उस report के एक separate paragraph बताएंगे कि हमारा opinion क्या है बढ़ा जाना चाहिए गर भटा जाना चाहिए सफिशेंट है कि नहीं है retention करना इसको बढ़ाना सफिशेंट है कि नहीं है तो 11 हफते के अंदर एक चीज जो in case एक advisory board के अंदर सारा का सारा board एक तरफा ना हो opinion में differences है in case यहां लिख लो differences of opinion तो majority of members का decision जो भी होगा तीन या चार का जो तीन का दो का जो भी होगा माल लिया जाएगा it is the final dogs parking तो थोड़ा सा manage करो हवाज को a person against whom an order of detention has been made under this act तो कोई बेसा person जिसके against detention ध्यान से इस वाले काई ग्राफ को ध्यान से पढ़ना है कोई बेसा person जिसके against detention order पास किया गया है shall not be entitled ये वाला है वो provision shall not be entitled to appear by any legal practitioner तो वो person advisory board के सामने किसी legal practitioner के साथ नहीं अपीर हो सकता देको word word नहीं हाँ मैंने use करा था in person क्या legal practitioner हो सकता है in person तो legal practitioner के through नहीं हो सकता एक चीज और इसी के अंतर एक और paragraph है add paragraph को मतलब एक और point is में and के बाद एक अलग point start होगा and the proceedings of the advisory board तो जो भी सनुवाई हुई है कारवाई हुई है advisory board के सामने inquiry हुई है चाहे वो in person आया वो भी और जो भी उसकी report है जो कारवाई हुई है वो और जो उसकी report बनके आई है एक बनना यह जो मैंने bracket लगाई है और जहां तक close case को बूल जाओ जो भी उसकी proceedings थी और जो भी उसकी report बनके यह यह शल भी confidential वो सारे की सारी confidential होगी except वो चीज confidential नहीं होगी कौन सी चीज नहीं होगी that part of the report वो part report का in which the opinion of the advisory board is specified तो वो separate paragraph जो मैंने आपको प्रेख लोग भई प्लिक इंट्रेश्ट में नहीं हो चीज बताना भी आपको representation का था in person आप चले जाओ legal practitioner के तूँ आप नहीं जा सकते in person आप जा सकते हैं ठीक है सब कुछ मैंने प्रूफ कर दिया कि बात ते यह बड़ा द्धान से पढ़ना बहुत द्धान से एफ कोईट बार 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 यूज आएगा भी आपका वो चोब बहुत द्धान से पढ़ना है वाला in every case where the advisory board has reported that there is in its opinion sufficient तो sir advisory board को लगता है कि sir हमारे opinion से sufficient है उस person को detain करके रखना और ज्यादा प्रेड के लिए तो appropriate government जहां से इस word को पढ़ना appropriate government may confirm shall word नहीं है advisory board का जो रिकमेंडेटरी ही माना जाएगा चाहे तो appropriate government उसको confirm कर सकती है detention को और उसके time period को और आगे बढ़ा सकती है and या फिर and का मतलब या फिर अगर advisory board बोलता है कि उसको opinion है कि उसको sufficient नहीं है उस person को आगे बढ़ाये रखना उसको detain करके रखना तो appropriate government shall revoke जहां से बोलते हैं बढ़ाना है तो आपके पास वे भी chance है कि आप बढ़ाओ या ना बढ़ाओ लेकिन अगर आपको बोलता है sufficient नहीं है inquiry करने के बाए तो उस person को detain करके रखना आपने पास तो आप उसको confirm करना ही करना पड़ेगा तो आप उसको confirm करना ही करना पड़ेगा जैनना मालब दुबारा से मेरे वोन डिवाइज करबा दू सेंट्र गॉर्ष्मेंट को या स्टेट गॉर्ष्मेंट का दिल करता है मालब उनको लगता है कि ज़रूरी है को आडवाइजरी बॉर्ड बनाना तो आडवाइजरी बॉर्ड बना सकते है जिसमें चेर परसन और दो मेंबर होंगे और उनकी क्वालिविकेशन क्या होगी जो आर्टिकल 22 सब आर्टिकल 4 क्लोस एक अंदर बताए गई है और वो क्या बोलता है कि कभी भी एडवाइजरी बोर्ट तीन साल से जादा तीन महीने से जादा का डिटेंशन नहीं कर सकता सैटिस्फाई करता गए है सर मैं सैटिस्फाई हूँ इसको बढ़ाया जाना चाहिए तो तो बढ़ सकता है और वो कितना मैकिसम बढ़ सकता है सब आर्टिकल 7 निदर बताए को प्लोग के आंदर कौने गई है और जो ब्रेटिकल बोर्मेट रफ में अटिलों रखेगे तो को मानते हुए जो भी further information लीती अपरोपेट गवर्मेंट से किसी persons है, person concerned से उसको मानते हुए या फिर अगर उनको खुद से लगाता है advisory board को कि इन person आना चाहिए या फिर उस person concerned ने request किसी sir please please मुझे इन person आकर सुन लो तो article 22 सब article 5 वाली उसके representation के request तो उनको क्या होना चाहिए? उनकी उस representation को धान में रखते हुए, finally अब एक report पास की है और 11 हफते के अंदर अंदर वो report देनी हो और उसमें report में separate paragraph में अपना opinion बताना है, लेकिन अगर difference लो opinion होगी तो majority के reason को मान लिया जाएगा final होगा, अब जब आपको इन person आना है तो इन person आना advocate को तुरू नहीं आ स उसको छोड़ के और सारगा सारगा confidential होगा, और जो भी आपको आउड रहा है, अगर advisory board ने बोला है कि सर हम satisfy है, इसको बढ़ाया जाना चाहिए है, फिर इसको detain करतना सही है, तो उसको में चाहे तो appropriate government confirm करे, चाहे तो ना करे, लेकिन अगर बोला कि सर satisfy नहीं है, हम इस हमें रिवोक करना होगा, उसको इमिडेटली रिलीस करना होगा, शलो जी, section 9 और about to come, chapter about to come, और मजा आगया, और अप लोगो को भी मजा आया होगा, अब तक का सबसे भढ़िया इस chapter का topic, मैं बोल सकता हूँ, समझने वाला topic, और अब तक जो आपने नया topic, जो बिलकुल कभ पढ़ा नहीं होगा, वो टो दिखेगा, आज हमारे, cases, यह थोड़ा चा धिहान से हमने एक जिंगा पढ़ा था, close beaming, नलब accept, save as the provision, save as otherwise provided in section 9, तो यानि section 9 में जो भी लिखा है, वो overrule करेगा, अब बात आगए section 9 में क्या लिखा है, वो overrule करेगा, section 9 की भी language ही बोलती है, section including foreigner, in respect of whom and order of detention, किसी भी परसंट के अगेंश्ट, अगर, डिटेंटी के बरे में बात की जा रही है, अगर, क्या, डिटेंशन ओडर पास किया गया है, act के अंदर, लेकिन वो कब किया गया है, इटेंशन ओडर पास, धिहान से पढ़ना, before, before the 31st day of July, सर फिर हमारे क्या काम का अगर, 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 जड़ा से भी टेंशन ओडर आया था, धिहान से लेंगेज पढ़ना, अगर, जड़ा सा भी टेंशन बीच में खतम होगा, तो समझी नहीं पाओगे, और तो पेने हाईलाइट करके पकड़ लिए बात, में भी टेंड, तो उस परसन को हम डेंड कर सकते हैं, सर कितने दिन के लिए, हमने बोलाता से वैस, मतलब तीन महिने से जाधा कर सकते हैं, हम कर सकते हैं, में भी टेंड, विदाउट, अच्छे न, इसके बाद एक बार बूल जो, हम उसको डेंड कर सकते हैं, में भी डेंड without इस वाले बातों आप बूल जाओगे एक सेक्ट के लिए इसको may be detained may be detained for a period longer than three months but not exceeding six months हम detain कर सकते हैं तीन महीने से ज़्यादा जो उपर पड़ा था हमने दो भी पड़ा था तो contradictory हो रहा है 8 के साथ लेकिन वो जो before कब से 31 जुलाई 1999 से पहले वाले अब उससे पहले गए detention order कर आया था तो लेकिन ये क्या लिखा था सर बीच में लेकिन विदाउट obtaining in accordance विदा अब अब सर जो उसमें बोला गया था एडवाईजरी बोर्ड से पहले पूरा एनी section 8 को बिना follow करें तो बिना section 8 को follow करें अगर कोई भी परसन 31 जुलाई 1909 में से पहले अगर preventive detention order आया था तो तीन महीने से ज़ादा कर सकते है लिकिन उस case में maximum कितना होगा 6 महीने वहाँ ये नहीं बोला गया कि किसी लोग को ध्यान में रखना है तो उसके बाद मुझे रखता है परसनली उस टेम पे amendment आई होगी इस act के अंदर amendment आई होगी 1999 में तो बोलागा कि इस वाले particular case में कितना होगा 6 महीने होगा 6 महीने से ज़ादा नहीं होगा from his date of this detention तो 3 महीने प्लस 3 महीने वेर दा ओर ओर अटेंशन has been made अगेंस सच परसन विदे दूटू किन किन matters में prevention of smuggling of goods the central government or any officer of the central government not below the rank of additional secretary जो को महाँआवड था joint secretary है अग वड़े additional secretary का ध्यान अगना तो दग that government उस government का specifically empowered for the purpose of this section by that government तो specifically appoint किया गया है और वो satisfy हो जाता है और अगर वो officer satisfy central government का additional secretary है कि yes sir smuggling activities हुई है smuggling of goods हुआ है कहां हुआ है any area highly vulnerable ज़्यादा chances ते है समुनरी area जो उसके आसपास उडिसा वेगारे का area जहाँ फोग ज़्यादा होते हैं जहाँ smuggling के chances ज़्यादा है उस area में अगर उसको अत्रसार अगर ऐसा है कोई भी officer जो भी additional secretary से है अगर उसको ऐसा लगता है advisory board की बात नहीं हो रही जिस advisory board को लगता था ऐसे अगर इस central government को additional secretary को अगर ऐसा लगता है कि ये काम हुए है वल नीरेबल एरिया बस यहाँ एक चीज़ी आ देखना तो लेकिन यहाँ भी धियान से पांच हफते ही है तो पांच हफते के अंदर अंदर जब चे उसको डिटेन किया है हम ये time period को बढ़ा के तीन महीने के जिनका छे महीने का order pass कर सकते है लेकिन वो किसको लगता चाहिए सेंटर गुर्मेट को या additional secretary को ये चीज़ी लगने ही चाहिए any officer को ये चीज़ी लगने ही चाहिए इसको मैं रिपीट नहीं करूंगा और इस चीज़ को धिहान से कुछ बचों के notes में चीज़ नहीं होगी और हमारे module में भी नहीं है इस जब हम आगे पड़ेंगे न तो ये वाला बार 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 पर ये वाले close के reference आएगे और फिर आपने move बनाके बैटोगे फिर आपको समझ में ही नहीं आएगा सर सब सब्सेक्शन 2 क्या है सब्सेक्शन 2 क्या है आगे दोनों सेक्शन से इसको पर डिपेंड है हमारे section 10 भी section 11 भी section 10 ए भी इसको पर डिपेंड है तो फिर आपने section 11 नहीं है section 10 और 10 ए दोनों में इसकी reference आएगी तो आपको समझ में नहीं है कि हुआ क्या ये अगर कोई भी पर सब्सेक्शन 1 में किया गया है अगर उसकेस में section 8 को apply किया जाता है in case of any person detained under a detention order to which the provision of subsection 1 apply अगर subsection 1 apply होता है section 8 shall have effect subject to the following modification तो उसकेस में अगर section 8 को effect करते भी हो अगर apply करते भी हो तो ये ये modification आपको लानी पड़ेंगे क्या सर जैसे हमने वहां पड़ा था पांच हफ्टे के अंदर अंदर तो माल लिया जाएगा वहां कितने दिन चार महीने और दो हफ्टे के अंदर अंदर तो चार महीने और दो हफ्टे के अंदर आप कर सकते application और जहां हमने पड़ा था the detention of the person concerned एक वर्ड पड़ा था detention करेंग उस person concerned की, the word continued detention of the person concerned, तो जब से, continued का मतलब क्यों होड यूज किया है, जो 31 जुलाई से पहले से चलता आ रहा है, बात तब, continued का expression कहना चारे है, जो पहले से चलता हुआ रहा है, तो मान लिया जागए, कुछ बच्चों को additional secretary से नीचे rank का नहीं है, वो उसको लगता है कि अगर satisfactory है, समगलिंग activities है, तो order pass कर सकता है, पांच हफते के अंदर अंदर, लेकिंगे अगर वो section 8 को follow करते हैं, तो section 8 होगा तो वही, लेकिन उसको रूप थोड़ा लग होगा, जैसे lockdown 4 है, that means उसको रूप क्या होगा, थोड़ा सा लग, कि महां जैसे हम 5 हफते पढ़ते थे, वो 5 हफते नहीं है, 4 महीने 2 हफते हैं, जहां हम पढ़ते थे, the detention of the person पढ़ते थे, close C के अंदर थे, को दिखा देता हूं आपको, ये close C में हम पढ़ते ने, ये वर्ड, और दा, retention of the person concerned, यहां हम पढ़ेंगे, continued, मतलब माल लो है वो का वो, बट उसकी दिएगा बस ये replace कर लो, substitute कर लो, वर्ड, क्या substitute कर लो, continued, अच्छा वर्ड, मैंने आपको ये भी reason बता दे, continued वर्ड लिखने के पीछी reason कहा है, तो मैं इसको भी red कर देता हूँ, ताकि red वाला portion आपको साफ साफ दिल जाएगे, सरी अमेंडमेंट वाला portion है, मतलब जो लगातार चलता रहा है, 38 जुलाई, 1999 से पहले, तो continued word को लगा के पढ़ो, और जहां 11 हफते था, 11 हफते को मान लो 5 महीने 3 weeks, 3 weeks, पढ़ाता है, उसकी जहां क्या मान के पढ़ेंगे, continued detention, माल लोग वो इधी चीजी जो मैं लगाता रहा, order आने, यानि amendment आने से पहले से, यानि वो amendment आई होगी section के अंदर 3 महीने वाली है, तो पहले 6 महीने ही होता होगा, तो जो amendment आने से पहले से चलता रहा, या तो section 8 को follow कर लो, या फिर section 8 को follow ना करो, अगर section 8 follow नहीं किया, तो उस case में center, क्या होगा, maximum 6 महीने तक आप extend कर सकते हो, यहां section 8 में क्या बोला गया था, जो low बोलता है, उस supporting, और low क्या बोलता है, section 10 के अंदर बोला गया है, low sir, कितने दिन तक कर सकते हो, एक साल अगर section 9 apply हो रहा है, नहीं हो रहा तो एक साल तक, section 9 अगर apply किया है, तो 2 साल तक, या निक उससे पहले बाले को 2 साल तक, और उसके बाद अगर कोई dimension order रहा है, तो 1 साल तक आप extend कर सकते हो, तो वही चीज़ बोली गई है, तो 2 बाते होंगी, या तो अगर आप section 8 को follow कर लो, section 8 को अगर follow नहीं करते हैं, तो maximum 6 महिने तक जाएंगे, उस किसमें power किसके पास होगी, advisory board के पास नहीं होगी, central government या फिर central government को कोई भी officer, जिसका rank कम से कम additional secretary होगा, उसको लगता कि बर्नेरेबल, highly vulnerable area में अगर समगने अक्टिविटीज हुई है, तो 5 हफते के अंदर अंदर, कब से 5 हफते सर, detention order के 5 हफते के अंदर अंदर, हम क्या कर देंगे, उसको extend कर देंगे, जा फिर अगर section 8 को apply करना ही है, तो 5 हफते के अंदर, मान लो, 4 महीने, 2 हफते, 11 महीने के अंदर, 11 हफते के अंदर, मान लो, 5 महीने, 3 हफते, जहां word for the detention of the person, concerned person था, मान लो, continue detention, मान लो, भी पहले से चलता होगा रहा है, डरना, पूरा जान लगा दी है, इसको समझाने के लिए, इसको मैं टैप्ट में जाओंगा भी नहीं, बस एक इचीज़ बताओंगा, where the provision of section 9 do not apply, अगर section 9 के provision apply नहीं हो रहे, और ध्यान से, and which have been confirmed, तो मैं क्या मोल सकता हूँ, जो सबसे पहले confirm कर भी दिया था, तो यहनि उसके बाद में चाहे, तो appropriate government चाहे, तो revoke उसको आगे continue कर सकता है, और confirm भी कर दिया था, advisory board ने, जहां section 9 apply नहीं हो रहा है, that means, that is, section 9 apply नहीं होने का मतलब क्या है, that is, after, 31st July, 1909 की बात हो रही है, और जहां section 8 भी apply हो रहा है, और section 8 के अंदर confirm हो गया था, तो section 8 के अंदर confirm होने का मतलब है, ये वले point की बात की जा रही है, इस वले point की, रुको, इस वले point की बात, main, तो appropriate government चाहे ही तो अगे कर सकती है, तो इसकी बात हो रही है, अगर वो भी confirm कर दे, section 9 भी apply नहीं हो, तो उस वले case में, जो period होगा maximum, इसे हम वो कितना कर सकते हैं, तीन महीने से बढ़ा के वो कितना हो सकता है, shall be a period of one year, लेकिन कहां से from the date of retention से एक साल, या फिर और the specified period, या फिर जो भी specified period for the time being, बताया जाएगा, वो whichever period expires later, तो जो भी later होगा, यानि maximum एक साल तक आप कर सकते हो, तो whichever period is expired later, और अगर section 9 apply हो रहा है, यानि उससे पहले वाले हैं, तो उस वाले case में, और section 8 के अंदर confirm, यानि section 9 पे apply हो रहा है, और section 8 के अंदर भी confirm कर दी गई है, that means कि मैं बोल सकता हूँ, section 9 से section 2 वाला, इस वाले की बात की जारी है, तो इस वाले में तो maximum period बताई दिया, अपने आप में पतादे 6 महीने होगा, देखो न, please भाई, इस वाले में तो पहले बतादे यान तो section 10 apply नहीं होगा, क्या मैं बोल सकता हूँ, इस वाले किस में section 10 apply नहीं होगा, लिख लोग अगर लिखना चाहरे हो, section 8 के अंदर भी क्या हुआ है? section 8 के अंदर भी confirm किया गया, red means section 9, अरे अभी तो पड़ा था, महां 5 महीने 3 हफते हो जाएंगे, और 4 महीने 2 हफते हो जाएंगे, महां कितना होगा, 2 साल हो जाएगा sir, date of detention से, और specified data whichever is expired later, अच्छा, बाद में अपने order को ये, rectify या modify कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है, hope, so ये वाला point सब बच्चों को समझ में आ गया होगा, बहुत जादा जरूरी है, क्योंकि सर section 9, subsection 1 के उपर तो section 10 apply नहीं होगा, section 9, subsection 2 में पहले बोला था, या तो advisory board माल लो, अगर advisory board को मान रहे हो, तो time-fit extend होगा, time-fit extend होगा, तो यहां हमारा detention period भी extend को ले रहागा, बहुत मैं बोल रहा हूँ, ultimate, ultimate वाले interpretations की जरूरी इस वाले point के लिए, ultimate वाले interpretations की जरूरी, विहान से बैठके पढ़ लेना, इस वाले को चाहिए, दोबारा सब्सक्राइब कर लेना, प्लीज इस वाले point को कर लेना, टिक क्या जी, extension of period of detention, अलो, section 9, क्या बोलता है, अगर कोई भी person, preventive detention order आया था, कब आया था सर, before, 31st, July 1999 से, अब उसमें दो बात के होंगी, या तो आप, section 8 के accordingly, चल जाओ, या section 8 को follow, ना करो, या आपने कट लिया, अगर आपने, नहीं किया, उल्टा कर लो, अगर आपने नहीं किया, तो उस वाले के, इसमें क्या होगा, section 9, that means, जो हमारी central government है, या फिर additional secretary है, central government का, वो क्या करेगा, अगर आपने highly vulnerable area में ऐसा किया है, तो उस case में, तीन महीने से बढ़ा के, maximum कितना हो जाएगा, छे महीने, तो क्या यहां section 10 लगा, नहीं लगा जी, यहां क्या हो जाएगा, यहां जो period था, जैसे हमने बोला था, पांच हफ्टे वाला, अगर section 8 अप्लाई करना है, तो कुछ variations के साथ, तो section 8 में जो time periods था, ऐसे तो same लगेगा, लेकिन section 8 में जो 5 हफ्टे थी, तो महां मान लिया जाएगा, 4 महीने, प्लस 2 वीक, जहां 11 हफ्टे थे, उसको मान लिया जाएगा, 5 महीने, प्लस 3 वीक, जहां word for the detention लेखा गया था, तो महां continue detention word, ठीक है, in case, अब बात की जारी है section 10 की, अब section 10 बोलता है जी, हम कर रहा है maximum period, तो जो normal process था, that means after वाले, subsection 1 तो इसका बोलता है, sir, जो after 31st July 1990 में वाले है, उनके case में तो एक साल, या फिर जो specified order which ever is later, expire होगा, subsection 2 में बोलता है sir, जहां section 9 apply हो रहा है, यहां बोला है section 9 apply, नहीं हो रहा है, जहां हो रहा है, plus, जहां हमें section 8 को apply किया, क्योंकि जहां section 8 को apply नहीं किया, महां तो section 10 fully नहीं करेगा, हमने अभी तो बोला है, plus, that means red with section 9, subsection 2, यानि उसके वाली conditions को ध्यान में रखना है हमें, मैंने पहले बोल रहा था हमारे module में नहीं है, पर हमें ध्यान देना है, उसके वाली conditions को हमें ध्यान रखना है, उसके वाली conditions क्या बोलती थी, उस time period को बढ़ाना, तो यह सारे कंडिशन अगर हो गई तो इस वाले किसमें दो साल या फिर जो स्पेसिफाइड ओडर में टाइम बताया गया है विचेवर इस एक्सपायर से लेटर तो जो भी लेटर एक्सपायर होगा तो जब तक मान लिया जाएगा हमारा मैक्सिम पेर्ड होगा ओने इस प्लिए बोल रहा हूं जान है दो सेक्षिन है इस एक्ट की आज की इंटरप्रेशन की बई मजा आ जाएगा यह ध्यान से पढ़ लेना इसको बैटके अगर वो किया गया था ओडर पास तो एक साल वोई पढ़ते रहना पीज इस वाले सेक्षिन को मैं नहीं पढ़ा रहा हूं पढ़ते रहना कुछ नहीं है अब हमने यह नहीं बोला कि amendment आने से पहले अब हमने बोला गर उस act के आने से पहले था तो इस तरीके से time period लएगा extension time period लएगा और अगर इस act के आने के बाद है तो इस तरीके से महलब दो process बता दिये गए है पढ़ देने इस वाले को same same है कोई दिक्कत आए तो पता दे रहा कि अधा हो very very important very very important Revocation of the detention order what is the meaning of detention शरी है section 21 of general closes act का गया हाँ तो लिखो नो फिर इसका मतलब क्या था section 21 of the general closed act बोलता है मैं यहान नहीं लिखना नहीं चारा हूं मैं आपको direct कोई दिखा रहता हूं तो language पढ़ो पहले बदाख सब्सक्राइब कर सकते हैं कोई बात नहीं कर सकते हैं कभी भी आप मोडिपाइब कर सकते हो बट स्टिल अलग से शेक्षिन भी बता दिया कभी आप रिवोक कर सकते हो लेकिन कब सब्सक्राइब कर सकते हैं को बट साथ इसक्राइब कर सकते हैं अई बाद में प्रक में फिर बैठ अंइर लिए ले को यसिप्र नें फेर्ली फेंद हैं इसे। ने पास किया था, तो by a state government, तो कोई भी state government, by a state government, central government और by a state government, by the, नहीं, not be standing that the order has been made by an officer of the central government, और by a state government, तो किसी भी central government या state government को officer ने किया था, तो by the central government, तो central government तो परी, यहना मुझे language में लोच्चा लगता है, परसनली न मुझे यह, मतलब यह language यह इस तरीके से कहना चाहरे है, कि central government ने अगर state government के, ने अगर detention order पास किया गया था, किसी भी officer ने अगर पास किया था, तो वो खुद state government या फिर central government, और अगर वो central government ने पास किया था, तो या फिर किसी भी state ने पास किया था, तो central government तो करी स आज state government ने pass किया है या फिर बाया central government ने pass किया है तो central government तो उसको cancel करे सकती है और revocation ध्यान से सवाले point को पड़ो तो revocation of detention order shall not bar इसका मलब यह नहीं कि आपने एक बार revoke कर दिया कोई pass किया था revoke कर दिया क्या आप उस person पर दुबारा नहीं कर सकते हो ऐसा नहीं है, कर सकते है अगर आप उसने दुबारा से गलती कर दिया अगर उसने दुबारा से माल लो वाई चांस अगर उसने smuggling activities हमने रोकने के लिए पहले से उसको रोक लिया लेकिन बाद में प्रूफ होता है कि नहीं से अगर हमें cancel करना चाहिए अब बाद में उसको हमें लगा नहीं नहीं ये तो मिल गया और मिल रहा है से तो गलत काम कर रहा है तो उसने दुबारा से भी detention order पास कर सकते है temporary relief release अब इसको हम ये बोलर रिवोक नहीं किया हमने temporary release देखो ये न मैंने डालाई है आपके मोडूल में नहीं है ये 1A ये वाला ये 1A या आईशे से ने अभी डाल दिया तो मुझे पता नहीं after amendment बट ये 1A मैंने बेरेक्ट से ही किया है तो 1 ये क्या मोलता है central government देखो यहाँ word अगर आप या तो अलक्सेज को बना लो या फिर इसी को ही न देखना एक बर क्याने का मतलब मेरा concern ये है the central government या फिर state government या तो सिर्फ एक word एड़ करना है state government ये पूरा का पूरा पैर नहीं फट जाएगा ये होते स्मार्ट स्टडी से पढ़ना तो जा central government और state government may at any time direct that any person detained जो भी परसंट detained किया गया है may be released for any specified period हम उसको release कर सकता है कुछ temporary period के लिए इधर without consideration और upon such consideration तो हो सकता है without consideration कर सकता है और होता है with या without consideration ये और simple language में लेक सकते थे इधर without conditions कर सकते थे specified in the directions may at any time cancel his release तो जो भी और कभी भी कोई भी condition लाके और कभी भी वो जो उसने temporary release किया उसको cancel भी कर सकते है तो पावर है पूरी पूरी temporary release को cancel भी करने के same as state government के लिए भी और कभी भी हम उसको state government वाले को भी release कर सकते है तो टेंप्रीरी रिलीज मैंने करके आपको भेज दिया, दो मीने के लिए मैं आपको उठाया था, एक साल तक मैंने टाइम प्रिट बढ़ा गया, फिर एक पंदरा धिन के लिए मैं आपको रिलीज कर जाए, क्योंकि आपके लड़की की शादी थी, फिर मुझे लगता है कि नहीं है, यह भाग जाएगा पंदर दिन में भी, पांस दिन में इसके हलात मुझे ऐसे लग रहे हैं, फिर उसको कैंसर करके दुबार बुला लो, ऐसे, तो वही चीज बोले है, इन डिरेक्टिंग दर रिलीज ओफ एनी ओफ दो पर सब्सेक्शन वन वन ए, तो उपर जो बोला गया है, उसको रिलीज करते टाइम पर जो या तो स्टेट गोर्मेंट या सेंटल गोर्मेंट, गोर्मेंट डिरेक्टिंग दर रिलीज में रिलीज में रिक्वायर हिम तो एंटर इंटर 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 बॉन, अब हो सकता है उसको रिलीज करते टाइम पर हमें बोले की सरा आपको bond sign करना पड़ेगा या फिर उससे bond sign कर वाले या फिर उसके कोई surety को ले के आओ किसी ना किसी को surety को ले के आओ कोई आपके भिहाब पे गवाई देगा कि अगर आप भाग जाते हो तो वो इसके भिहाब पे आपका और में बताया गया था या फिर cancellation of release order में हमने पढ़ा था हम पर्मिय अनी टाम कर सकता है तो यहां तो release order में बताया गया था उस authority के सामने या फिर cancellation of release order release cancellation order के बताया गया था आपको surrender करना पड़ेगा अगर आपने अपना आपको surrender नहीं किया और कोई भी sufficient cause नहीं थे आपको वहां तक time पे ना पहुँचने के तो मान लिया जाएगा punishable है criminal offense है punishable with imprisonment or a term which may extend to two year or fine और with both यहां एक साल नहीं है यहां दो साल है वहां एक साल था यहां क्या है दो साल और if any person released कोई भी person को release किया गया था अब यह तो नहीं कि उसने surrender करने में दिक्कत करी है लेकिन जिस condition पर उसको release किया गया था वो उन condition को fails to fulfill the condition अगर वो उन conditions को follow नहीं करता बहार निकलके तो मान लिया जाएगा जो भी आपने bond sign किया था या फिर आपके surety नहीं किया था तो उ और any person bound thereby तो जो भी person ने आपकी bounding लीथी shall be liable to pay the penalty there oh notwithstanding anything contained in any other law कुछी और लो में कुछ भी गया सब जाए भाड में लेकिन जो भी इस section में लिखा है उसको ध्यान में रखना उपर अब तक जो भी लिखा है इसकी कोई भी बच्चा मुझे ना इसकी interpretation बता दो एक मिंट लागे बता दो मैं आपको बताता हूं अपने कान बंदर के सुन लू मैं लब एक मिंट के बाद सुन ले ना पोज करके यह कहना चाहरा है इस act के अलावा इस act के provision में कोई दूसरा लोग कुछ भी बोलता है सब भार नहीं चोड़ेंगे जातो इस act के provisions को follow कर लो otherwise हम उसको follow इस section को follow कर लो otherwise उसको release नहीं करेंगे कभी भी बेल होगे क्यों कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ द्रक्टिंग की है protection of action taken in good faith अगर किसी भी state government ने किसी भी central government ने अगर कोई भी good faith में या किसी भी person ने आपकी में दुबारे से line लिखे होगी no suit or legal proceeding shall lie against any person यहां इससे पहले line दुबारे से लिखे होगी आपके में no suit or other legal proceeding दिन बच्चे को पुराने वाले notes से उनकी में बात कर रहा हूँ मैंने क करता रहता हूँ मैं हर क्लास से पहले change बैठके any person for anything in good faith अगर उनने good faith में किया किसी भी person ने किसी भी central government ने किसी भी state government ने अगर वो काम उसकी intention सही है तो उसके against क्या नहीं हो सकता no suit or other legal proceedings तो ना तो कोई भी suit होगा और ना ही कोई भी legal proceedings होगी किसके against ना तो central government गेंस ना state government फिर किसी भी person ने जिसने भी अच्छा काम किया है अच्छी intention से किया है उमीद है सब बच्चों ने अच्छे तरीके से chapter समझा होगा पूरे अच्छे तरीके से chapter को पढ़ा होगा मेरे साथ और आज मतलब आप लोग को आज ही lecture खतम होने के बाद थोड़ी दिर rest करके इसको पढ़ना होगा थोड़ा सा tough है retain करने वाले chapter है बट मैंने पूरा technical level पर जाके बताया background भी इसका समझाया उमीद है सबको समझ में आया होगा चलो जी मिलते है next class में और next class स्वयामा किये थोड़ा ले वाली है तो चलो जी मिलते हैं next class में बाई बाई टेक केर